Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बहुत ही सुंदर सी Kanha ji ki dress बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा डबल है। तो लंबाई साढ़े आठ इंच है और चौड़ाई चार इंच है। अब हम यहाँ पर एक बार और फोल्ड करेंगे और यहाँ पर बीच सेंटर पर निशान लगाएंगे। तो निशान हमें चार इंच पर लगाना है और जहाँ पर हमने निशान लगाया है उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो हमने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और इस साइड से भी फोल्ड करेंगे और बीच में हमें हल्का सा प्रेस लगा देना है उंगली की मदद से। फिर हम यहाँ पर साइड से भी फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे इस तरह से। तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से Kanha ji ki dress बनाई है। बहुत ही सिंपल और सुंदर सी हमारी Kanha ji ki dress बनेगी। अब हम यहाँ पर दूसरी तरफ भी इसको फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और यहाँ पर मैंने एक लंबी सी पट्टी ली है, एक या डेढ़ इंच चौड़ी लेना है, ठीक है। तो इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर कट लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इस कट को भी सेंटर पर रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पर इस पट्टी को सीधी तरफ से फोल्ड करेंगे इस तरह से, और फोल्ड करके हमें एक दाब सिलाई लगा देनी है। तो पूरी पट्टी को हम यहाँ पर फोल्ड करके सिलाई को लगा लेते हैं। तो कुछ इस तरह से मैंने पट्टी को सिल लिया है और यहाँ पर मैंने एक फिर से एक पट्टी ली है। तो लंबाई हमारी आठ इंच है और चौड़ाई तीन इंच है। तो लंबाई की तरफ से हम यहाँ पर फोल्ड करेंगे और साइड से सिलाई लगा देंगे। दूसरी तरफ भी हमें सिलाई लगा देनी है। अब हम यहाँ पर अच्छे से इसको सीधा करेंगे और जहाँ पर हमारी ओपन साइड है तो वहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है और यहाँ पर मैंने पोम पोम वाली लेस को लिया है। तो इसको हम यहाँ पर उल्टी तरफ से रखेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। तो पोम पोम वाली लेस हम यहाँ पर चारों तरफ से लगा लेते हैं।
तो यहाँ पर मैंने लेस को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर बीच सेंटर पर इसको इस तरह से छोटी छोटी प्लेटें डालकर इकट्ठा करेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अच्छे से हमें यहाँ पर सिलाई को लगाना है। तो बीच में हम क्या करेंगे, इसमें बटन टाँकेंगे। तो जिस कलर का आपको बटन लेना है उसी कलर का हमें धागा लगाकर इस तरह से बटन को टाँकेंगे। तो यहाँ पर मैंने डिज़ाइन को तैयार किया है। अब हम यहाँ पर डिज़ाइन को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर भी इसको टाँक लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको टाँक लिया है। तो अब हम यहाँ पर Kanha ji की टोपी बनाएंगे। तो चौड़ाई हमारी छः इंच है और लंबाई तीन इंच है। तो लंबाई की तरफ से हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके दाब सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें पहले एक सीधी सिलाई लगानी है और ऊपर की तरफ हम यहाँ पर हल्की सी गोलाई देकर सिलाई लगा देंगे और यहाँ पर सफाई के साथ कटिंग करेंगे। फिर हम यहाँ पर इसको सीधा करेंगे। अब हम यहाँ पर Kanha ji लेंगे और इनको कुछ इस तरह से ड्रेस को पहना लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम किस तरह से ड्रेस को पहनाती हूँ। तो यहाँ पर हमारी Kanha ji की जो ड्रेस है वो कितनी सुंदर सी लग रही है। देखिए बिल्कुल फिट हुई है। और यहाँ पर टोपी को भी पहना लेते हैं। तो इस तरह से हमारी Kanha ji की ड्रेस आई है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.